स्वागत है आपके अपने चैनल ऑल अबाउट Fastag में। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन के लगभग साढ़े छह करोड़ से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स के लिए खुशखबरी है। मोदी सरकार जल्द ही pension फंड की सीलिंग को लेकर अहम घोषणा कर सकती है। EPFO की रिटायरमेंट सेविंग स्कीम के लिए वेतन सीमा जल्द ही बढ़ाए जाने की संभावना है। इकोनॉमिक टाइम्स ईटी की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि पंद्रह हजार रुपये प्रति माह की मौजूदा सीमा को संशोधित कर इक्कीस हजार रुपये प्रति माह किया जा सकता है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन ग्राहकों को बता दें कि पिछली बार 2014 में 6,500 रुपये प्रति माह से पंद्रह हजार रुपये तक की सीमा को संशोधित किया गया था। ये EPFO योजना केवल उन कंपनियों के लिए उपलब्ध है जिनमें 20 से अधिक कर्मचारी हैं। सूत्रों की माने तो सरकार अधिक से अधिक लोगों को पीएफ के दायरे में लाना चाहती है। ईटी की रिपोर्ट के मुताबिक कर्मचारी भविष्य निधि संगठन employees provident fund organisation wage ceiling को कर्मचारी राज्य बीमा निगम के तहत प्रति माह अधिकतम इक्कीस हजार रुपये तक भी किया जा सकता है। इससे लगभग पचहत्तर लाख और कर्मचारियों के EPFO के दायरे में आने की उम्मीद है। वर्तमान में EPFO के तहत लगभग अड़सठ मिलियन कर्मचारी रजिस्टर्ड हैं। इसके अलावा नई सीमा के साथ श्रम मंत्रालय द्वारा संचालित सरकार की दो सामाजिक सुरक्षा योजनाओं के बीच समानता लाएगा और कंपनियों पर अनुपालन बोझ को कम करेगा। बता दें कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन में वर्तमान में एक कर्मचारी और नियोक्ता दोनों को पंद्रह हजार रुपये के अधिकतम वेतन पर बारह प्रतिशत का योगदान देना होता है। सरकार नए लेबर कोड में नियमों को एक अप्रैल 2021 से लागू करना चाहती थी, लेकिन राज्यों की तैयारी न होने और कंपनियों को एचआर पॉलिसी बदलने के लिए ज़्यादा समय देने के कारण इन्हें टाल दिया गया। लेबर मिनिस्ट्री के मुताबिक सरकार लेबर कोड के नियमों को एक जुलाई से नोटिफाई करना चाहते थे, लेकिन राज्यों ने इन EPFO नियमों को लागू करने के लिए और समय मांगा, जिसके कारण इन्हें एक अक्टूबर तक के लिए टाल दिया गया। जल्द ही कर्मचारी भविष्य निधि संगठन एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन ग्राहकों को गुड न्यूज़ मिल सकती है। दोबारा मुलाकात होगी ऐसे ही किसी नए अपडेट के साथ।